बिस्मिल्लाई रह्मानी रहीम अस्सलाम वालेकूम वेलकम बैक मैं हूँ साजगा और मेरी कीचन में आप सब का स्वागत है कैसे हैं दोस्तों उमीद करती हूँ आप लोग अच्छे से होंगे आज हम आप लोगों के साथ सैर करने वाले हैं अंडा बिर्यानी की रेसिपी अं यह बिर्यानी आज हम कडाही में बनाएंगें चलिए यह फीमल तरीके से बिर्यानी बनाना चावल लिया है mouve इसके बाद हम इसको अच्छी तरीके से धो के वाश कर लेंगे और इसको फूलने के लिए हम हाँ पावर के लिए छोड़ देंगे अगर आपके पाश टाइमिंग है तो वाँ आवर के लिए छोड़ चकते हैं और हमने आलू लिया है हम आलू और अंडे के साथ बिर्यानी बनाएंगे चलिए आगे देख लेते हैं इसके बाद हम यहाँ पे वन बड़े साइज का टमाटर है उसको भी हमने बारिक चौप करके ले लिया है इसके बाद हमने यहाँ पे दही लिया है यहाँ 200 से 1500 ग्राम के लगवक दही है हम इसे अच्छे तरीके से फेट लेंगे और हमने एक भी डाल देना है हमें संभाल के डाले तकि यह तूटे नहीं और गैस का फ्लेम हम हाई कर देंगे इसके बाद आलू भी हम इसी में डाल देंगे आलू हम थोड़ा सा अंडे के साथ ही उबाल लेंगे आलू को भी आलू भी इससे थोड़ा सा पक जाएगा इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा सॉल्ड डालेंगे क्योंके हम आलू डाले हैं तो आलू में सॉल्डव हो जाएगा अच्छी तरीका से, इसके बाद हम इसको ढग देगें, ढग के हम इसको 10 से 12 मिनिट तक हाई-फ्लेम पे हम इसको पका लेंगे, अगर आप हाई-फ्लेम पे नहीं पकाना चाहते तो medium to low में भी रख सकते हैं हम इसे high flame पे बना रहे हैं तक यह जल्दी से पक जाए चलिए हो गया है 10 से 12 मिनट हम देख लेते हैं यह देखे अंडे जो है वह अच्छी तरीके से पक चुके हैं अब हम इसको ठंडा होने देंगे और इसको हम उबाल लेंगे एक अंडे देख स किर्यानी में पका लेंगे इसके बाद हम एकड़ाही में तेल गरम करेंगे तेल गरम होते ही पहले हम इसमें आलू थोड़ा सा फ्राइ कर लेंगे जो मेरा हाप आलू पका हुआ है और इसमें मेरा 20 परशन आलू यहां फ्राइ करते हुए ही पक जाएंगे हमने आलू में कल ओर देख सकते हैं कितना अच्छा सा गोल्डन सा कलर इसमें आ चुका है आप इसको है फ्लेम पे अच्छी तरीके से फ्राइ कर ले यह फ्राइः हो चुका है चलिए दोस्तों अब हम इसको निकाल लेते हैं मेरे हस्बेंट को अंडे के साथ आलू चाहिए इसलिए हमने इस व रेट चीली पाउड देखके अच्छी तरीके से थोड़ा सा हम इसको पका लेंगे इसके बाद हम इसमें एक डाल देंगे इचि-चि तरीके से थोड़ा सा पक चुका है कि हम इसमें एक कर देंगे और घंवे अब आप Buddhas कर देंगे into harvest कर् Cent Tale कर देंगे एक बहुत अच्छा सा एक फ्लेवर आएगा आप इसको इस तरह करते हुए चलाते हुए इसको पकाते रहें आप देख सकते हैं थोड़ा सा इसका लर-चेंज हो चुका है अंडे जो है थोड़े से फ्राइ हो चुके है अब हम इसको निकाल लेंगे इससे ज्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे बहुत सारे लोग अंडे को डीफ फ्राइ करते हैं अगर आप उस तरीके से करना चाते हैं तो वह भी कर सकते हैं मुझे डीफ फ्राइ पसंद नहीं है हमने इसलिए से मसाले के साथ थोड़ा सा सौटे किया है इससे नमक भी अंडे में थोड़ा समझाएगा इसके हैं अगर आपके पास विक्सर एवेलेवेल हैं तो हम यहां विक्सर नहीं है चमस से ही इसको अची तरीके से फेट लेंगे यह देख सकते हैं हमने इसको फेट लिया है अब हम इसमें मसाले अड़ करेंगे हम यहां हाप टीबल स्पून से थोड़ा सा ज्यादा हम हल्दी प बढ़ें और यहां हम गॉंट वलुश्बून धन्य पावड़ें दालेंगे गरणाव देना जीरा और गुलमिर्ष का पावड़ा हमने मिक्स करके डाला और यहां पे थहां सग्या धाथ कि ने सब को हम धछी के आप इस तरीके से इसको कर ले और इसको अच्छी तरीके से फेट ले इसे जो सील बट्टे में हमने जो मसाले जो पीछते हैं उसका यह स्वाद आएगा आपको अगर इस तरीके से आप दही में मसाले को मिला के रख देंगे तो हम इसको 10-15 मिनिट के लिए छोड़ देंगे तब तक हम दूसरा step कर लेते हैं चलिए हमने यहां पर एक कडाही गरम कर लिया है और जो हमने यहां पर आलू फ्राइ किया था वो जो तेल बचे हुए थे उसी तेल में हम पहले प्याज को फ्राइ कर लेंगे हम यहां हाप प्याज को फ्राइ करेंगे जो हाप बचा के इसो निकाल लेंगे चले यह अच्छी तरीके से फ्राइश हो चुका है इसσε нрав्रीkte पकाने से और बोल हो जायेंगे इसको निकालकर donc झोते दो यहां थे हों ना टालेंगे जैसे यह थोड़ा सा सौट यह थे थोड़क्त हो जाएंगे इसके बादICH हम इसमें जो बचे हुए प्याज है ना वो एड़ करेंगे हमने जो हाप बचा के रखे थे हमने प्याज के दो हिस्से किये थे आप अगर इसे वजन में देखेंगे तो यह टोटल 300 ग्राम के लगवक प्याज है हमने 1500 ग्रम पहले फ्राइ करके निकाल लिया था वो हमें गार आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं वहीं हिसाब से आप चिली को एड़ कर सकते हैं कम या ज्यादा थोड़ा सा यह फ्राइ हो चुका है प्याज अब हम इसमें मसाले एड़ करेंगे हम यहां वान टेबल स्पून अद्रक लैसुन का पेश्ट डाले हैं यहां हाप टे अच्छी तरीके से पक चुका है इसके बाद हम इसमें टमाटर डालें हमने जो बड़े साइज के टमाटर को बारिक चौप किया था वह हम इसमें डाल देंगे और इसके साथ हम अच्छी तरीके से इसको पका लेंगे इसमें हम थोड़ा सा नमक भी एड़ कर लेते हैं चलि तीन से चार मिनट के लिए पका लेंगे तीन से चार मिनट हो चुके चलिए हम देख लेते हैं यह देखे टमाटर जो है वो अच्छी तरीके सॉफ्ट हो चुके हैं अब हम इसमें मसाले आइट कर लेते हैं हमने जो दही में मसाले मिक्स किये थे वो हम इसमें डाल देते हैं हम इसमें सारे मसाले को अच्छी तरीके से निकालते हुए डाल देंगे कुछ भी वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है यह देखिए हमने यहां पर सारे डाल दिया है और इसके साथ हम इसको हाई फ्लेम पर अच्छी तरीके से इसको भून लेंगे तके मसाले जो है वह अच्छी इस टाइम मेडियम कर देंगे तेल के छीटे आ रहे हैं इसलिए हम इसे थोड़ा सा कौबर करके पका रहे हैं यह देखे मसाले जो है वह अच्छी तरीके से भूंची के हैं इसका बहुत अच्छा सा खुसबू भी आ रहा है अब हम इसमें भूने हुए जो आलू थे हमने जो फ्राय किये थे वह आलू को हम पहले डाल के अच्छी तरीके से मसाले में मिक्स कर लेंगे गैस का फ्लेम आप इस टाइम मेडियम कर दे मेडियम फ्लेम पे आलू के साथ एक से दो मिनट तक मसाले को पका लें तकि मसाले में भी आलू अच्छी तरीके से समझा है उसके पानी उससे थोड़ा सा पानी ज्यादा लिया है हाप कीजी चावल है तो हाप कीजी से और ज्यादा हमने डवल के से थोड़ा सा कम हमने पानी एड़ किया है और पानी आप थोड़ा सा उबाल के रख ले अगर कम या ज्यादा हो तो बाद में आप एड़ कर सकते हैं इसके बा बहुत अच्छा सा एक flavor आएगा इसका टेस्ट भी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा इसको डालने के बाद हम इन सब को अच्छी तरीके से मिला लेंगे क्योंकि इसके बाद हम चावल को मिला नहीं सकते हैं वरना चावल तूटने लगेंगे इसके बाद हमने जो यहां पर फ सजाने के बाद आप इसको सजा देंगे आपने कभी इस तरीके से अंडे बिर्यानी बनाया है कि आप हमें कमेंट में जरूर बताए हैं दोस्तों हमने इसको यहाँ पर रोज वाटर लिए थे थोड़ा और इसमें हमने थोड़ा सा अहतर डाला था दोनों को मिक्स करके हमने उपास से डाल दिया है और इसका ढखकन हमने बन कर दिया है सुरुआत में हम इसको 3-4 मिनट के लिए हाइ फ्लेम पे रखेंगे गैस का फ्लेम जैसे ही एक उबाल आ जाएगा हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे लो फ्लेम पे हम इसको 10-12 मिनट तक पकाएंगे दस से बारा मिनट हो चुके हैं आप देख सकते हैं चावल कितने खिले-खिले से लग रहे हैं चावल में पानी बिल्कुल भी नहीं है हम आपको स्पून की मदद से दिखा देते हैं यह देख सकते हैं यह कितने क्लीन निकले हैं हम आपको एक बार और दिखा देते हैं यह दे ज्यादा सॉफ्ट नहीं हुए है एकदम पर्फेक्ट है जैसा हम लोग चावल खाते हैं बिर्यानी का एकदम होसा ही है यह ठंडे होने के बाद यह चावल जो है वार खिले-खिले हो जाएंगे चलिए हम आपको सर्फ करके दिखा देते हैं आप इसको गर्मा-गरम सर्फ करे यह देखिए आप इस तरीके से बिर्यानी बनाएंगे और जटपट भी बन जाएगी और बहुत ज्यादा देरी भी नहीं लगे कि आपको यह बिर्यानी बनाने में हम इसको मिंट लीफ के साथ इसको गार्णीचिंग कर रहे हैं अंडे में जो हमने कट लगाया था हमने उस पाएगा कि आपने इसे घहर पे बनाया है जब भी आपका अंडे बिर्यानी खाने कमन करें तो आप इस तरीके से जरूर ट्राय करें और यह बहुत एजी भी है और बहुत सिंपल भी है बहुत जल्दी भी बन जाती है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे दोस्तों तो आपसे रिक्वेस्ट करती हूं कि प्लीज नीचे दिये गया रेट बटन को दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और यह रेसिपी दूसरों को भी जरूर शैर कीजिए एक बेल पिसे जरूर ट्राय करें दोस्तों तब तक मिलते हैं दूसरे रेसिपी में त